क्या करने वाले हो आज मैं दादी की शेवा करने वाले हो क्या हो गया दादी को दादी के पैर थख गए अच्छा दादी के पैर थख गए तो कहां गई है दादी आपकी दादी के दूचे में तो लगए मैं दादी को लबा लगा रहा हूं दादी को लबा लगा रहा हूं पूचिए लड़ो दादी को क्या हो गया बाबू दादी के बांजय में तो लग गई तो आप क्या लगा रहे हो दबाई लगा रहे हो अच्छे से मानिस करो लड़ो क्या हो गया दादी की हाथ में तो आप क्या लगा रहे हो यहाभाई लट्डू क्या कर रहे हूं अच्या ये देखू दादी के इंग्ली तो वो बिलकुल काली पढ़ गई और लड़ो लगा रहा है अपनी दादी को दवाई की छ़िलदी से दादी ठीक हो जाए ना लड़ो और लड़ो आया भाई या तिपोला से कुछ दिन के लिए और लड़ू नानी के घर से आया है तिपोला से नहीं आया भहिया क्योंकि लड़ू चला गया था अपनी नानी के घर तो आज ही आया है नानी के घर से तो बोल रहा है मैं तिपोला से नहीं नानी के घर से आया हूं लड़ू आप कब आया अच्छा नानी की घर से आये थे लड़ू दो दिन पहले ही आ गया था और मैं तो आज ही आई हूँ घर पर और यह देखे लड़ू जल्दी ठीक हो जाएंगी दादी के तो बहुत ही लग गई है बाबू दादी के तो बहुत ही लग गई है आपको अब सही होने वाली है ना तो लड़ू आप ती पोला तो नहीं जाओगे बेटा जाना मत ऐसी सेवा करना ठीक है यह अच्छा पता चला आप कल चल जाओगे तो नहीं अब लड़ू करेगा दादी की सेवा ना बाटे बेटा लड़ू यहां अच्छा लगता कि ती पोला में बाबू अच्छा तो आप मम्मा के पाच जा रहें बटा दादी की सेवा करो लड़ू मालिस कर रहे हो आप क्या हो गया दादी को दादी के पैर थक गया है है अरे वाब मेरा लड़ू तो बहुत खौशियार हो गया वही अभी से अपनी दादी की खुब शेवा कर रहा है अब देखिए दादी कर रहे है लड़ू की मालिस पहले लड़ू ने करी थी दादी के अब दादी कर रहे है लड़ू के मालिस ना यह देखिए गाइस पहले लड़ू ने की थी दादी की मालिस आप कर रहे हैं दादी लड़ू की मालिस लड़ू भी थक जाता खेलते खेलते ना बेटा आप भी थक जाते हो अच्छा यह बताओ आप आप सौपिंग करके क्या क्या लाए हो कहां से लाए हो कपड़े अच्छा मौल से लेके आए हो अरे वाँ तो अपनी च्वाइस के लिए है कि मुम्मा के च्वाइस के अच्छा दोनों के च्वाइस के लिए हैं कपड़े अरे वाँ और ट्वाइस लेके आए हो कुछ और आज आपने क्या खाए थे अच्छा मूमो उस खाए अच्छा तो कैसे लगे मूमो भीया लड्डू ने खाए थे मूमो आज और कौन लेके आया था मूमो अच्छा लगता है अच्छा बता दू सब लोगों को आपको जादा टेस्टी क्या क्या लगता है मूमो और क्या लगता बाबू यह देखिए मम्मा का अंगूठा दब गया था और बिल्कुल ब्लैक हो चुका है कि वाना चोट लग जुकी है लड़ो आपको पीजा अच्छा लगता है अब कर रहे हैं कर रहे हैं और यह आपने किलिक करा बाबू यह फोटो आपने किखिची है अरे और और कि और किलिक करके दिखाओ लेकिन आप बैड जाओ लड़ो ने तो भौती किलिक करी भई फोटु लड़ो ने तो फोटु किलिक करती बाबू अरे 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 फोटो की डादी की क्लिक कर दोगे फोटो लड़ो तो फोटो ग्राफर बन गया है भाई इतनी सारी फोटो क्लिक कर दी अब खिलिक कर रहा है गायतरी बुआ के देखाओ देखाओ कैसी कैसी किलिक करी है अच्छी किलिक करी है नो रे बाब रे बाब लट्टू तो बहुत होश्यार हो गया भाई अब में बादे करते हैं लट्टू हाथ तो रख लेता तो पोटू कैसा कीचाई कर देखो गाईस ममा के हाथ में चोट लग गई थी और उनका अंगोठा बिलकूल नीला हो चुका है दरवाजे से उंगली दबने से उनके हाथ में बहुत जादा स्वैलिंग आ गई थी उनके आए दिन कुछ ना कुछ होता रहता है चोट लगती रहती है और दरवाजे से उंगली दब चुकी थी और लड़ू यहां पर फोटू कीच रहा है सेल्फी ले रहे हो क्या तो अपना क्लिक कर रहे है बाबू अपनी फोटू क्लिक कर रहे हो क्या यह दादी की यह तो बहुत ही के किलिक कर दिया आपने तो लड़ू लड़ू पीजा खाने चलोगे कल जाओँगा तो आप पिजा ने खाओगी मैजाच अब दश्ची भी होगी मैजाच नसी हाँ हाँ नसी प्रश्ची पूंगा अब दश्ची को होगी जूस पीजाना दाजी को हुआ अच्छा जूस हाहा केना दाती ती जूस पी लेना फिर अर्च दिद वियों अ अगे तरी बुओ का यर या रिया नदू है जब या रहे रहे वहा है दोनों मिलके देंगी क्या तो कल काई से जाएंगे हम काई से जाएंगे ट्रेन में तो वो बाली दादी के घर ले चलेंगे ममा इसको पिली भीत वाली दादी है अब हम लड्डू को लेके जाएंगे ठीक है हाँ हाँ हम रुकेंगे ट्रेन में बैठ के पीजा खाने तो फिर इतनी दूर क्या पीजा खाने जाएंगे हम हाँ हाँ उनके हिया डॉगी भी है दो दू डॉगी है तुटू बड़ी बड़ी डॉगी है यह अपनी डॉगी पर असली डॉगी एं बेटा बहुत बड़े बड़े डॉगी यह काट लेते हैं हैं कि अ हाफ टॉर्ट्ट लट्टू का डान्स देखो हाँ आपकरो इस्टाइब लट्टू यह कौन सा डान्स था आपका मूँ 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 नादे पोडी डान्स जोजोपा कर दान्स प्रादन कर दो पिदे टो कर